तो सपना तो था Randy Orton को विनर बनते हुए देखने का, लेकिन King and Queen of the Ring में जो हुआ है ये अन्याय हम तो नहीं सहेंगे यार। Okay hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. तो इस वीडियो में गाइस हम लोग बात करने वाले हैं आज ये WWE के King and Queen of the Ring premium live event के बारे में, जिसकी टाइमिंग हम लोगों के हिसाब से रात को साढ़े दस बजे थी। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आप सब लोगों ने चिल होके एंजॉय किया होगा। अब सुबह रिव्यू वीडियो के साथ बात करते हैं। सबसे पहले सब कुछ पता चलेगा आपको इस वीडियो में, बस पूरा देखना और कुछ इंटरेस्टिंग ओपिनियन भी है मेरे पूरे शो के बारे में। सबसे पहले जो शो की स्टार्टिंग है वो बैकी लिंच और लिव मॉर्गन के मैच के साथ होती है, जहां पर रिया रिप्ली की चैंपियनशिप ऑन the line थी। मुझे तो वो रिया रिप्ली की चैंपियनशिप ही लगती है, क्योंकि एक तो उन्होंने वो चैंपियनशिप हारी भी नहीं है, ऊपर से आ, अब वो टाइटल सिनेरियो से भी थोड़ा सा दूर है अपनी इंजरी सिचुएशन की वजह से। सबसे पहले बैकी लिंच का जो रिंग गियर है वो काफी कूल लग रहा था, मतलब एंट्रेंस और रिंग सेम ही गियर था, वो बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा था। जिस तरीके से वहां पर उनके ट्रेडिशन के हिसाब से उनको फिट होना पड़ता, तो बड़ा मस्त क्रिएटिव वे उन्होंने ढूंढा। अब मैच की शुरुआत ही बहुत फास्ट पेस थी और उसका रीजन ये था कि क्योंकि दोनों जो सुपरस्टार्स हैं वो एक दूसरे के पीछे गुस्से से पड़े हुए थे, तो अग्रेसिव वे में मैच की शुरुआत होती है। लिव मॉर्गन की तरफ से यहाँ पर कोड ब्रेकर लगता है, रनिंग नहीं लगती है, लेकिन बैकी लिंच ने बार बार हर चीज के ऊपर किक आउट किया। तो एक पॉइंट पे ऐसा लग रहा था कि लिव मॉर्गन बहुत परेशान हो गई कि यार क्या करूं, कैसे करके मैं इसको हराऊं, क्योंकि आज मैं चैंपियनशिप तो जीत के ही जानी है। उसके बाद बैकी लिंच ने डिसार्मर लगाया, लेकिन डोमिनिक मिस्टीरियो हमको रिंग साइड से दिखते हैं और डोमिनिक मिस्टीरियो रिंग साइड से थे तो पता कैसे थे, ऐसे थे कि मैं तो बस आ गया हूं, ऐसा लगा कि उन्होंने दिखाने की कोशिश नहीं करी कि वो कुछ करने आए हैं, लेकिन बहुत कुछ करने के लिए आए थे। लिव मॉर्गन ने यहाँ पे कोड ब्रेकर हिट किया, लेकिन उसके ऊपर फिर से किक आउट हो जाता है। अब बैकी लिंच ने सुपरप्लेक्स लगाया तो डोमिनिक मिस्टीरियो ने वो जो चेयर है उसको रिंग में फेंक दिया। अब जब ये सब चीज हुई तो रेफरी को डिस्ट्रैक्ट करने में डोमिनिक पहुंच गए। इसका फायदा उठाया लिव मॉर्गन ने। सबसे पहले उन्होंने उसी चेयर के ऊपर डीडीटी लगाई, उसको साइड कर दिया, अपना फिनिशर ओब्लिवियन लगाया और फिनिशर हिट करते ही पिनफॉल हो गया है और हमको सऊदी अरेबिया के शो से नया चैंपियन मिल चुका है। लिव मॉर्गन क्राउन हो चुकी है फाइनली WWE में विमेंस वर्ल्ड चैंपियन। ये लिव मॉर्गन के फैंस को बहुत ज्यादा खुश करेगा। लेकिन अगर आप डोमिनिक मिस्टीरियो के रिएक्शन को देखोगे भाई, तो डोमिनिक को देख देख के स्टिल ऐसा लग रहा है कि यार जैसे अरे मैं ये थोड़ी करने आया था, मतलब उनके चेहरे पर ना कोई खुशी थी, वो कंफ्यूज ही हैं। तो अभी भी WWE इसको बहुत मिस्टीरियस रख रही है कि चल क्या रहा है, क्योंकि अगर डोमिनिक बिल्कुल खुशी से दिखा देते कि भाई मजा आ गया मुझे, अच्छा ऐसा हो गया, लेकिन तो फिर तो बड़ा अजीब होता। लेकिन माइकल कोल कमेंट्री से जरूर कह रहे थे कि ये सारी चीजें देख के रिया रिप्ली खुश नहीं होंगी। तो अब जब रिया रिप्ली वापस से स्टोरी में आएंगी तो ऑलरेडी एक ऐसी स्टोरी बन गई है कि जो नेक्स्ट रिया रिप्ली के आने के बाद की स्टोरी होगी वो और भी मस्त होगी। इसके बाद शो पर अगला मैच आता है triple threat Sami Zayn versus Chad Gable versus Bronson Reed के बीच में, और ये इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए था। सबसे पहले तो आज चैड गेबल की एंट्रेंस पर जो यू सक के चैंट लग रहे थे, ये प्योर कर्ट एंगल वाली वाइब्स दे रहे थे और सऊदी अरेबिया का क्राउड यार, मतलब मैं उस टाइम को याद कर रहा हूँ जब शुरुआती WWE के शो हुए थे 2018-19 में। उस टाइम पर बिल्कुल ऐसा लगता था कि यार क्या चल रहा है, रिंग में मैच हो रहा है, तुम पता नहीं कहाँ घूमे जा रहे हो अपने। लेकिन ये जो क्रिएटिव नया सऊदी का शो जागा है रिसेंट टाइम में, वो तो यहाँ के शो को और अच्छा बनाया था। कभी कभी स्टिल अभी भी ऐसा लगता है कि यार अचानक से ये डेड से क्यों हो गया, लेकिन जब भी कुछ ऐसे मूवमेंट बनाने की बारी आती है तो उसमें पीछे नहीं रह रहे। तो ये यूसक वाली चीज़ उन्होंने शुरू कर दी। मुझे लगता है कि बाकी यूएसए के शोज में या फिर अलग अलग ओवरसीज जब जाएगी WWE तो चैड गेबल के एंट्रेंस पर हमको सुनने को मिल सकता है। शुरुआत से मैच बहुत ज़्यादा एंटरटेनिंग था क्योंकि ट्रिपल थ्रेट था और तीनों सुपरस्टार थोड़ा अलग फ्लेवर मैच में लेके आ रहे थे। सैमी ज़ेन ने एक आउटसाइड डाइव लगाया दोनों के ऊपर, सनसेट फ्लिप पावर बम लगाया ब्रॉन्सन रीड को, वही बहुत अच्छा लगा देखने में। और सैमी ज़ेन के लिए सपोर्ट भी बहुत अच्छा था क्योंकि ऑब्वियसली वो जो है वहां से बिलोंग करते तो उनकी हिस्ट्री रही है। इसके बाद चैड गेबल सुपर सुपरप्लेक्स लगाने के लिए जाते हैं सैमी ज़ेन को टॉप रोप से, और ब्रॉन्सन रीड ने बिल्कुल पावर बॉम्ब की तरह पटका। ये तो एक ट्रिपल थ्रेट मैचेस के अंदर हमेशा ट्रेडिशन रहा ऐसा मूव होने का। ब्रॉन्सन रीड ने मूनसॉल्ट लगाया, वो तो मिस हो गया। उसके बाद उसके ठीक बाद चैड गेबल ने मूनसॉल्ट लगाया और पिन करते हैं ब्रॉन्सन रीड को, लेकिन जो सैमी ज़ेन है वो ब्रेक कर देते हैं। इसके बाद चैड गेबल ने एंकल लॉक लगाया, पहले सैमी ज़ेन को लगाया फिर ब्रॉन्सन रीड को लगाया। उसके बाद जो सैमी ज़ेन का तरीका था छुड़ाने का एंकल लॉक को, वैसा ही था कि वो भी चैड गेबल को एंकल लॉक में लगा रहे थे। तो एंकल लॉक के सीक्वेंसेस से यहाँ पे ब्लू थंडर बॉम्ब हिट कर सकते हैं क्या सैमी ज़ेन ब्रॉन्सन रीड को, अगर सवाल है तो भाई आज के इस मैच से आपको पता चल जाएगा क्योंकि सैमी ज़ेन ने वो चीज करी। डबल स्टैक्ड समोअन ड्रॉप भी था ब्रॉन्सन रीड का। इसके साथ साथ टू जर्मन सुप्लेक्स पहले चैड गेबल ने मारे अपने, उसके बाद सैमी ज़ेन ने मारे, और इसके बाद चैड गेबल ने दोनों को ही सुपरप्लेक्स मार दिया, मतलब सुप्लेक्स मार दिया, क्योंकि ब्रॉन्सन रीड ने सैमी को पकड़ा था और चैड गेबल ने उठाया। और माइकल कोल कमेंट्री से बोल रहे थे कि इस साइज में चैड गेबल डेफिनेटली वो बंदा है सबसे ज्यादा स्ट्रांग है, उस चीज को उन्होंने प्रूव भी कर दिया। अब इस मैच में सबसे इंटरेस्टिंग पॉइंट जो हम कह रहे थे कि यार ओटिस आया है चैड गेबल के साथ, ये कुछ ना कुछ तो करेगा। तो चैड गेबल इंस्ट्रक्ट करते हैं कि भाई अब तेरा मौका आ गया, तू मार। ब्रॉन्सन रीड को तो उन्होंने मार दिया, लेकिन जब सैमी ज़ेन को मारने की बारी आती है तो थोड़ा सा हिचक थी, थोड़ी सी क्या पूरी ही हिचक थी, गुस्सा आ गया चैड गेबल को, कहता है मार इसे, और जब वो मारने चले तो उल्टा जो क्लोज लाइन है वो पड़ गई चैड गेबल के ऊपर ही। तो ये चीज थोड़ी सी वहां पे एक ओएमजी वाला मूवमेंट क्रिएट कर रही थी। अब इसका फायदा उठा लिया सैमी ज़ेन ने, वो जाते हैं रिंग के अंदर और रिंग के अंदर जाकर उन्होंने हेलुआ किक मारी, ब्रॉन्सन रीड को पिन कर दिया और यहाँ पे अपनी सक्सेसफुली इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप को रिटेन कर लिया। एक मुझे थोड़ा सा मतलब मैच बहुत अच्छा था ये, पूरा एंटरटेनिंग मैच आपको लगेगा, कहीं से भी एक पलक झपकाने का मौका नहीं देंगे आपको तीनों सुपरस्टार्स। लेकिन शायद एंड का जो सीक्वेंस है उसको थोड़ा और स्ट्रेच कर सकते थे, मुझे ऐसा लगा। वो बिल्कुल मस्त वाली फिर वाइब दे देता। और क्योंकि ब्रॉन्सन रीड एक हेलुआ किक में पिन हो गए, थोड़ा सा अजीब लगा मुझे, क्योंकि जिस तरीके से उनको स्ट्रॉन्ग दिखाते हैं, I think एक दो फिनिशर के ऊपर किकआउट शायद वो कर सकते हैं, लेकिन फिर भी ऐसा कोई कंप्लेन नहीं है, बहुत बढ़िया मैच था ये। इसके बाद आता इसके बाद आता है क्वीन ऑफ द रिंग का फाइनल्स, और ये था Nia Jax वर्सेस लायरा वाल्कीरिया के बीच में। और जैसा मैंने एक्सपेक्ट किया था बिल्कुल ये मैच उसी हिसाब से गया।
Nia Jax सब कुछ कर रही हैं इस मैच में, बस लायरा वाल्किरिया को कुछ भी करने का मौका नहीं दे रही। लायरा वाल्किरिया को सपोर्ट बहुत अच्छा मिल रहा था और इसकी वजह से थोड़ा बहुत उन्होंने मैच में कमबैक करने की कोशिश करी। जो वो रिंग साइड पर बुलडॉग लगाती हैं तो बिल्कुल फिर तो ऐसा क्राउड उनको सपोर्ट करने लग गया। ड्रॉप किक मारे, टोर्नेडो डीडीटी मारे, डबल स्टॉम्प किया, लेग ड्रॉप किया, हर चीज़ के ऊपर किक आउट ही किया Nia Jax ने। और एंड में पता नहीं कुछ तो वो कॉर्नर से जाके पावर बम हिट करने की कोशिश कर रही थी, जैसे बियांका ब्लेयर ने भी किया Nia Jax को, लेकिन शायद उनमें इतनी स्ट्रेंथ है नहीं, वो वहीं चिपक गए। एनाइलेटर मारा तो बिल्कुल ही चिपक गई वो, और पिन करके इस मैच में जो क्वीन है उसका खिताब मिल चुका है। मतलब इस मैच में क्या, इस साल का जो क्वीन ऑफ द रिंग है वो जीत चुके हैं Nia Jax. और उसके बाद ट्रिपल एच आते हैं Nia Jax की ताजपोशी करने के लिए। और उसके बाद एक छोटा सा प्रोमो भी था जहां पर स्टिल वो ऐसे दिखाए थे, भाई मैं तो जीती गई और अब समर स्लैम में मेरे पास जो चैंपियनशिप है वो आने वाली है। इसके बाद आता है शो पर किंग ऑफ द रिंग का finals Randy Orton versus Gunther के बीच में। अगेन Randy Orton की एंट्रेंस तो क्राउड से जो एक्सपेक्ट करते हैं Randy Orton की मेरे म्यूजिक को गाओ। एक इंटरव्यू में क्या बोल दिया था उन्होंने, अब तो सारा क्राउड ही उनका म्यूजिक गा रहा है। Randy Orton का जो म्यूजिक है वो गाया जाता है। शुरुआत में बिल्कुल हेडलॉक चेन रेसलिंग की तरह मैच शुरू होता है। जब चॉप मारने की शुरुआत हुई तो भाई Randy Orton को कैसे चॉप मार सकते हो तुम, उसका जवाब भी तीन चॉप के बाद बहुत मस्त तरीके से पंचेस और अपर कट के साथ Randy Orton ने दिया। इसके बाद Randy Orton ने अपनी जो बैक और नी है उसको मैच में सेल करना शुरू कर दिया। एक तो उन्होंने जो आरकेओ मारने की कोशिश की थी वो मिस हो गया था। उसके बाद जो गुंथर ने उनका पटका था उसकी वजह से जो बैक है वो ऐसा लग रहा था कि उतनी परफेक्ट नहीं है Randy Orton की। Gunther ने क्लोज लाइन मारी, उसके ऊपर किक आउट हो जाता है। Randy Orton ने पावर स्लैम किया, स्पाइक डीडीटी मारी, पूरा मोमेंटम आ गया। लेकिन ऑब्वियसली एक बार में कौन सा Randy Orton से कभी आज तक आरकेओ हिट हुआ है। इसके बाद Randy Orton के ऊपर स्प्लैश मारते हैं Gunther एक, और वो स्प्लैश तो बस किसी तरीके से Gunther ने एग्जीक्यूट किया, क्योंकि अगर आप उसे देखोगे तो पैर तो वहां पे फिसल गया था, लेकिन पता नहीं Gunther ने फिर भी कैसे मार दिया वो। उसके बाद वो दोबारा से स्प्लैश के लिए जाते, वो तो हिट नहीं होता, लेकिन अब Randy Orton ने बिल्कुल पिक्चर परफेक्ट, बिल्कुल क्लीन स्मूथ आरकेओ मारते हैं। और क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो भाई, अब Gunther और Randy Orton एक मैच में इन्वॉल्व हैं। Gunther हमेशा परफेक्शन के लिए जाने जाते हैं और Randy Orton के आरकेओ तो आपको पता है कितने मस्त होते हैं। हालांकि उस पॉइंट पर बिल्कुल मैं बैठ के मैच देख रहा था, खड़ा हो गया कि यार जल्दी जा भाई, पिन कर पिन कर, लेकिन जब तक Randy Orton पिन करने जाता क्योंकि बैक हर्ट कर रही थी उनकी, उसके Gunther को मौका मिल गया और वहां से सरक लेते नीचे की तरफ। अब मामला जो है रिंग साइड के ऊपर जाता है। तीन बार अनाउंसर डेस्क के ऊपर जो Randy Orton का पटकना है वो Gunther के लिए आता है। जब रिंग में एंट्री होती है तो Randy Orton ने आरकेओ हिट कर दिया, लेकिन जब वो पिन करते हैं तो किक आउट हो गया उसके ऊपर। इससे पता चलता है कि Gunther कितने ज्यादा स्ट्रांग दिखाए जाते हैं टीवी WWE की प्रोग्रामिंग में, और ये बहुत अच्छा भी एक नए सुपरस्टार को बिल्ड करने के लिए जो कि Gunther के साथ बहुत अच्छी तरीके से हो रहा है। पिन फॉल उन्होंने उसके ठीक बाद ही कर दिया, बिल्कुल ऐसे पीछे से पकड़ के, और Randy Orton के नी में अभी भी पेन हो रहा था। वन टू थ्री हो गया और जो Gunther हैं वो ring king of the ring का विनर बन चुके हैं, मतलब वो रिंग किंग बन चुके हैं रिंग के। आ, कोई कह रहा था किंग जनरल, रिंग जनरल से वो किंग जनरल हो चुके हैं। अब वो पिनफॉल कुछ ऐसा था जिसमें क्लियरली देखा जा सकता है कि Randy Orton का एक शोल्डर तो ऊपर है और WWE के कायदे नियम के अनुसार दोनों जो शोल्डर है वो कैनवस पे मैट पे टच होने चाहिए। तो ये बहुत कंट्रोवर्शियल रहा डिसीजन और कह सकते हैं Justice for Randy Orton वाला सीन हो गया भाई, क्योंकि Randy Orton अगर ये मैच जीत जाते तो फिर जैसे मैंने आपको कल भी बताया था कि अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप के लिए वो जा सकते थे, लेकिन फिलहाल वो चीज़ जो है Gunther के पास आ चुकी है। तो अब Randy Orton के लिए थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि अरे यार ये क्या कर दिया। बट जैसे मैंने आपको बोला भी था भाई, एक्चुअल में अगर सबसे ज़्यादा किंग ऑफ द रिंग का कोई ताज किसी के ऊपर सूट करेगा तो वो ताज मतलब सिर्फ पहनने वाला नहीं, जो ये टाइटल है वो Gunther के ऊपर ही है, लेकिन Gunther ने उसको पहना नहीं। ट्रिपल एच आते हैं ताज पोशी करने, मेरी बहुत वियर्ड सी इसके ऊपर सोच है कि मुझे लग रहा है कि वो ताज जो है शायद Gunther के सिर से ही ना निकल जाता पूरा, क्योंकि Gunther का जो सिर है वो शायद थोड़ा छोटा है, पता नहीं क्या बोल रहा हूँ मैं, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि भाई अगर Gunther उसको पहन लेंगे ना तो फिट नहीं होगा, शायद इसी वजह से उन्होंने नहीं पहना, क्योंकि वो ऐसे ही लेके खड़े थे उसको, तो वो थोड़ा सा वियर्ड लग रहा था। बट Gunther भाई किंग तो बन चुके, अब ताज सिर में नहीं रख रहे तो क्या शायद उसको थोड़ा सा ठोक पीट के बराबर करके आ जाएंगे अगले शो में, फिर पहन लेंगे। लेकिन Gunther जो है किंग ऑफ द रिंग का विनर जो है बन चुके हैं। अब आता शो का main event, Cody Rhodes versus Logan Paul का मैच, और ये मेन इवेंट था शो का, undisputed championship on the line थी। And no disrespect to Ibrahim जो वहां के एक्टर हैं, लेकिन उन्होंने बहुत ही बेकार अनाउंसिंग करी भाई। ऐसा मतलब मुझे लग रहा था इससे बढ़िया तो ये जो अभी मैं बोल रहा हूँ इसी को चिपका दो तुम सऊदी के शो की क्लिप में, वो ज़्यादा बेटर लगेगा। तो जो भी है खैर ऐसा कुछ नहीं है, बहुत मतलब ठीक है वहाँ के लोगों के लिए था तो ठीक है, ऐसा बहुत कुछ नहीं है यहाँ पे बोलने के लिए। Logan Paul इस मैच में ज़्यादा एथलेटिक नज़र आ रहे थे, वो हैं Cody Rhodes से लंबे, लेकिन फिर भी वो देख के अजीब लग रहा था क्योंकि उनका मैच का जो रेसलिंग स्टाइल है वो वैसा है। Cody Rhodes ने डिजास्टर किक मारी एप्रन के ऊपर, जिसके बाद जो सारा मामला वो रिंग साइड के ऊपर जाता है, और रिंग साइड पर जाने के बाद जो प्राइम वाला सेक्शन आज तो वो था नहीं, शायद स्पॉन्सर सऊदी अरेबिया के शो के लिए नहीं हो रहा वो, तो प्राइम ड्रिंक उन्होंने पी, लेकिन Logan Paul को उसी ड्रिंक से पकड़ के उन्होंने मार दिया। बट ये जो टैक्टिक थी वो इसलिए थी कि जो ब्रास नकल है उसको वो दोबारा से लेके आ सके, तो उन्होंने ब्रास नकल ले लिया। रेफरी तो पता नहीं उधर कहीं डिस्ट्रैक्टेड था, एक प्राइम गाय को पटक के भी मारा था Cody Rhodes ने, तो फिर नकल जो है उससे रिब में मार दिया उन्होंने, और उसके बाद उन्होंने अपनी जो चड्डी है उसके अंदर उसको फंसा लिया कि भाई दोबारा से यूज होगा तो मैं आगे आगे करूंगा। Logan Paul तो माइकल कोल से बहस करने लग गए थे भाई, ऐसा लग रहा था माइकल कोल को ही ना जाके मार दें। और इस सऊदी वाले शो के बारे में मैं ये कहना चाहूंगा कि जैसे टिपिकल ऑल एलीट रेसलिंग के शो होते हैं ना, बिल्कुल वैसी वाली वाइब आई मुझे इसको देख के। अब इसका मतलब ये कि रेसलिंग क्वालिटी तो बहुत अच्छी थी, लेकिन वो और ये क्या हो गया वैसा कुछ नहीं था। और क्योंकि ये WWE के सुपरस्टार है तो मैं यहाँ पे इसको ज्यादा रिलेट कर पाता हूँ, क्योंकि पता है ना भाई इनका सब कुछ बैकग्राउंड बहुत टाइम से देख रहे हैं। अब AEW के केस में वही नेगेटिव हो जाता है कि उन फेसेस से ज्यादा फेमिलियर नहीं है, या फिर अभी उनको आए हुए ज्यादा टाइम ही मतलब कुछ ज्यादा टाइम हुआ नहीं है। तो आपको एक AEW show की तरह वाइब देगा अगर आप जानना चाहते हो कि कैसे होते हैं AEW के शोज। अब इसमें मैं मतलब मैं खुद भी मैं खुद भी सोच रहा हूँ कि शायद मैं इतना ज्यादा प्रोफेशनल रेसलिंग प्रेफर नहीं करता, बट सऊदी का शो था तो I think एक शो के लिए मेरे को ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेरे को अच्छा ही लगा कुल मिला के शो। इसके बाद क्या होता है, लेग लॉक लगाया Cody Rhodes के Cody Rhodes ने Logan Paul के ऊपर, और उस पॉइंट पे जाके जरा चिल्लाना देखना Logan Paul को बहुत ज्यादा फनी लग रहा था। Cody Rhodes का कटर आता है लेकिन उसके ऊपर किकआउट हो जाता है। Logan Paul ने क्रॉस रोड्स भी मारा, बट ऑब्वियसली Cody Rhodes ने उसके ऊपर किकआउट ही करना था।
अब एक जो कोडी कटर है वो अनाउंसर डेस्क के ऊपर लगा, लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा कि उसमें कोडी रोड्स को ज्यादा लगी या फिर लोगन पॉल को। इस मैच का सबसे खतरनाक मोमेंट जब टॉप पे चढ़ गया बिल्कुल रोप्स में, और उसके बाद बाहर अनाउंसर डेस्क के ऊपर जो लोगन पॉल ने स्प्लैश मारा, उसके बाद रिंग में जाके फ्रॉग स्प्लैश मारा, उसके ऊपर किक आउट हो गया। और लोगन पॉल के रिएक्शन देखना, उनको यकीन नहीं हो रहा था कि ये बंदा जो है किक आउट कर चुका है। रेफरी की पिलाई हो गई इस मैच में, ठीक है, तो उसका तो काम तमाम हो गया। अब पिनफॉल करते हैं कोडी रोड्स, लेकिन कोई पिन करने के लिए था ही नहीं। लोगन पॉल के पास फिर से ब्रास नकल आता है, इब्राहिम वहां से आते हैं और जो, जो उन्होंने है काम करने नहीं दिया उनको, इतने में कोडी रोड्स ने फायदा उठा लिया, गाली बकी बिल्कुल मुंह पे लोगन पॉल के, अगर आपने सुना होगा तो तीन तीन क्रॉस रोड्स लगाए और इसके बाद जो विक्ट्री इस मैच में वो हो गई। और ऑब्वियसली हमको पता ही था यहाँ पे कोडी रोड्स अपनी चैंपियनशिप को रिटेन करने वाले हैं। तो कुल मिला के अच्छा शो था, बहुत अच्छा था। मतलब वही है जो एक हार्ड कोर डब्ल्यू डब्ल्यू वाला फैन है वो इसको बहुत इंजॉय करेगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था कि अरे ये क्या हो गया। मतलब इसको थोड़ा आप सऊदी के शो में जैसा होता था ना कि बहुत तगड़ा वाला फैक्टर, वो मुझे मिसिंग लगा। लेकिन ओवरऑल जो रेसलिंग है वो तो भाई बहुत मस्त और एंटरटेनिंग थी यहाँ पे। बाकी आप बताओ आपका क्या रिएक्शन है इसके ऊपर, लाइक कर देना वीडियो को अगर अच्छी लगी, चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसी और मस्त वीडियोस के लिए, और तब तक फिर लेते रहो जिंदगी के मजे।